महीने भर की घर की और पर्सनल शॉपिंग करते हुए कई लोग सिर्फ खर्चा करते हैं, कभी कभार थोड़ा बहुत सेव कर लेते हैं, कभी कैशबैक, कूपन या पॉइंट्स रिडीम कर लेते हैं। अक्सर तो वो भी रिडीम करना भूल जाते हैं। अब आप ही बताइए, इसमें फ़ायदा किसका है और नुकसान किसका? मगर कुछ लोग मेरे जैसे भी होते हैं, स्मार्ट। मैं अब घर, ग्रोसरी और पर्सनल शॉपिंग करती हूँ सिर्फ Appna Canteen से, और रेगुलरली अपने फ्रेंड्स और फैमिली को Appna Canteen में रेफर भी करती हूँ और उन्हें मोटिवेट करती हूँ कि वो भी हर बार अपनी शॉपिंग Appna Canteen से ही करें और साथ ही साथ अपने कॉन्टैक्ट्स को रेफर करके Appna Canteen के इस नायाब चेन से जोड़ें, क्योंकि इसके फ़ायदे बहुत हैं। डिस्काउंट्स और सेविंग्स तो हैं ही, पर thanks to मेरे Appna Canteen वॉलेट में जुड़ने वाले रेफरल रिवॉर्ड्स के कैश का, जिससे मैं अपनी और अपने फैमिली की एक्स्ट्रा ज़रूरतें और शौक भी आराम से बिना कोई स्ट्रेस या प्रेशर लिए पूरा कर सकती हूँ। अब आप किसका इंतज़ार कर रहे हैं? पॉइंट्स और कैशबैक रिडीम करने का?